पठान और टाइगर थ्री की सफलता के बाद यशराज फिल्म्स ने हाल ही में अपना ध्यान अपनी आने वाली फिल्म War 2 पर केंद्रित किया है। यह प्रोजेक्ट प्रोडक्शन हाउस के अपने जासूसी जगत को अभूतपूर्व ऊंचाइयों तक ले जाने के प्रयास को दर्शाता है। सीक्वल में मेजर कबीर धालीवाल के रूप में ऋतिक रोशन की वापसी की घोषणा की गई है, जो अपने देश के लिए एक नए खतरे का मुकाबला करने के लिए एक खतरनाक अंडरकवर मिशन पर निकलने के लिए तैयार हैं। वाईआरएफ की जासूसी दुनिया की शुरुआत 2012 में सलमान खान और कैटरीना कैफ की एक था टाइगर से हुई थी और तब से पिछले एक दशक में यह काफ़ी लोकप्रिय हो गई है। रोमांच से भरपूर एक्शन सीक्वेंस, साजिश और रहस्य से भरपूर War 2 अपने पिछले संस्करण को बड़े पैमाने और तमाशे के मामले में पीछे छोड़ने के लिए तैयार है। नीचे उत्सुकता से प्रतीक्षित सीक्वल के बारे में सभी आवश्यक विवरण जानें। 2019 की ब्लॉकबस्टर फिल्म वार में मेजर कबीर धालीवाल एक आतंकवादी को पकड़ने के मिशन में विफल होने के बाद मामले को अपने हाथों में ले लेता है। वह दुश्मन को गुप्त खुफिया जानकारी बेचने में शामिल उच्च पदस्थ अधिकारियों को खत्म करने के लिए निकल पड़ता है। हालाँकि उसे अपने पूर्व शिष्य खालिद यानी टाइगर श्रॉफ द्वारा अभिनीत के रूप में एक अप्रत्याशित दुश्मन का सामना करना पड़ता है, जिसे कबीर के उत्पात को रोकने का काम सौंपा गया है। जो सामने आता है वह ट्विस्ट और एड्रेनालाईन फ्यूल एक्शन की एक रोमांचक गाथा है। जो सामने आता है वह ट्विस्ट और एड्रेनालाईन फ्यूल एक्शन की एक रोमांचक गाथा है, जो शुरू से अंत तक दर्शकों को बांधे रखती है। वाईआरएफ की जासूसी दुनिया में गाथा को जारी रखते हुए War 2 ऋतिक रोशन के रहस्यमय किरदार मेजर कबीर धालीवाल के कारनामों को और गहराई से दर्शाएगी, क्योंकि वह एक नए मिशन पर निकलता है। प्रसिद्ध फिल्म निर्माता अयान मुखर्जी ने सिद्धार्थ आनंद से निर्देशन की कमान संभाली है, जिन्होंने अपनी किस्त का निर्देशन किया है। विशेष रूप से फिल्म में Telugu film star junior NTR को एक महत्वपूर्ण भूमिका में पेश किया जाएगा, जो हिंदी सिनेमा में उनकी बहुप्रतीक्षित शुरुआत होगी। इसके अलावा कियारा आडवाणी अयान मुखर्जी के निर्देशन में वाईआरएफ जासूसी दुनिया में शामिल हो गई हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट्स के अनुसार ऋतिक रोशन ने फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है और जून 2024 तक शूटिंग पूरी होने की उम्मीद बताई जा रही थी। उसी रिपोर्ट्स के अनुसार जूनियर एनटीआर ने कथित तौर पर वाईआरएफ प्रोजेक्ट में अपनी भूमिका के लिए लगभग 60 दिन आवंटित किए हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार रोशन की जासूसी थ्रिलर फ्रेंचाइजी की शुरुआत किस्त का बजट 170 करोड़ रुपए था, जबकि War 2 का बजट लगभग 200 करोड़ रुपए का होने वाला है। अयान मुखर्जी द्वारा निर्देशित War 2 में ऋतिक रोशन, जूनियर एनटीआर और कियारा आडवाणी प्रमुख भूमिकाओं में हैं और इसे अगस्त 2025 में सिनेमाघरों में रिलीज किया जाएगा। इसके अलावा शाहरुख खान और सलमान खान के War 2 में कैमियो करने की अफवाह है। जैसा कि न्यूज़ एटीन की रिपोर्ट ने बताया गया कि इसके अलावा वाईआरएफ टीम कथित तौर पर जासूसी ब्रह्मांड के महत्वपूर्ण क्षणों में टाइगर के चरित्र को रणनीतिक रूप से शामिल करने का इरादा रखती है। यशराज फिल्म्स स्पाई यूनिवर्स की तेजी से बन रही फिल्म War 2 की शूटिंग इन दिनों मुंबई में चल रही थी।
पहली बार यशराज फिल्म्स की कोई फिल्म निर्देशित कर रहे निर्देशक अयान मुखर्जी इसकी शूटिंग के लिए नए नए दृश्य गढ़ रहे हैं। फिल्म के कुछ एक्शन सीन फिल्म के हीरो ऋतिक रोशन और जूनियर NTR के साथ फिल्माए जा चुके हैं। अमर उजाला ने ही आपको सबसे पहले बताया था कि इस शेड्यूल में दोनों के साथ अयान एक बहुत तड़कता भड़कता डांस नंबर भी शूट करने वाले हैं। लेकिन इस शूटिंग के बीच में फ्रांस के काउंसल जनरल जो मार्क सोहे साहले के सेट पर पहुँचने और उसके साथ ऋतिक रोशन की तस्वीरों को सोशल मीडिया पर वायरल हो जाने की घटना से फिल्म War 2 में काम कर रहे दूसरे कलाकारों और तकनीशियनों में काफ़ी रोष बताया जा रहा है। साहले ने फोटो खुद अपने सोशल मीडिया पेज पर साझा की और अब शूटिंग के दौरान सुबह से लेकर शाम तक बस यही चर्चा चलती रहती है कि अगर किसी वीआईपी के साथ फिल्म के कलाकार फिल्म के सेट पर फोटो खिंचा सकते हैं तो फिर उनके फ़ोन शूटिंग पर पहुँचते ही क्यों जमा कर लिए जाते हैं। यशराज फिल्म्स की फिल्मों की शूटिंग पर सख्त अनुशासन रहता है। हर कलाकार और तकनीशियन को इस बात की तस्दीक भी लिखित में करनी होती है कि शूटिंग के दौरान वह किसी तरह की कोई फोटो नहीं खींचेंगे और बिना कंपनी की अनुमति के फिल्म की कोई फोटो भी अपने सोशल मीडिया पर साझा नहीं करेंगे। यशराज फिल्म्स की सलमान खान अभिनीत पिछली film Tiger three box office पर अपेक्षित सफलता नहीं पा सकी थी और इसी के बाद यशराज फिल्म्स स्पाई यूनिवर्स की अगली फिल्म टाइगर वर्सेस पठान को अनिश्चित काल के लिए आगे खिसका दिया गया था। फिल्म War 2 में बागी हो चुके रॉ एजेंट कबीर की कहानी को आगे बढ़ाया जाएगा और दिखाया जाएगा कि कैसे देश पर एक नई मुसीबत आने के चलते वह फिर से वतन की सुरक्षा के लिए वापस लौटता है। इस फिल्म में आलिया भट्ट का एक खास किरदार बताया जा रहा है, जो रॉ एजेंट की तरह फिल्म में कबीर की मदद करती नजर आएंगी। बाद में इसी किरदार को एक सोलो फिल्म के रूप में भी बनाने की तैयारी यशराज फिल्म्स में चल रही है। फिल्म War 2 अगले साल रिलीज होगी और इसका प्रचार साल 2025 के शुरू में तय किए जाने की योजना है। फिलहाल यशराज फिल्म्स ने इस फिल्म के अलावा अपनी सिर्फ एक और फिल्म का आधिकारिक ऐलान किया है, जो निर्देशक मोहित सूरी नवोदित अभिनेता अहान पांडे के साथ बनाने की तैयारी कर रहे हैं। इस फिल्म की शूटिंग भी अभी तक शुरू नहीं हुई है। ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म वार बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही थी। तकरीबन 170 करोड़ रुपए की लागत में बनी सिद्धार्थ आनंद निर्देशित इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 475 करोड़ से ज़्यादा की कमाई की थी। फिल्म का पहला पार्ट ब्लॉकबस्टर हिट रहा और तभी से फैंस इस फिल्म के सेकंड पार्ट का इंतजार कर रहे थे। War 2 में ऋतिक रोशन के साथ साउथ के सुपरस्टार एक्टर जूनियर NTR नजर आएंगे, क्योंकि दोनों ही स्टार्स अपनी जगह काफ़ी बड़ी फैन फॉलोइंग रखते हैं। तो ऐसे में इस बात पर लगातार बहस चल रही थी कि नेगेटिव रोल कौन सा एक्टर निभाएगा। अब एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक कन्नड़ फिल्मों की जान रहे एक्टर ध्रुवा सरजा को फिल्म के लिए अप्रोच किया गया है। माना जा रहा है कि वह फिल्म में नेगेटिव रोल प्ले करते नजर आ सकते हैं। खबर थी कि ध्रुवा जल्द ही अपनी बॉलीवुड में डेब्यू करने वाले हैं, लेकिन KD the devil fame actor की हिंदी सिनेमा में शुरुआत ऋतिक रोशन स्टारर मूवी से होगी, यह शायद ही किसी ने सोचा था।
पहला पार्ट जहाँ सिद्धार्थ आनंद ने बनाया था, वहीं अब दूसरा पार्ट अयान मुखर्जी बना रहे हैं। हालाँकि जहाँ तक बात ध्रुवा को फ़िल्म में कास्ट करने की है तो अभी इस बारे में कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है। जानकारी के मुताबिक ऋतिक रोशन और जूनियर एनटीआर के अलावा फ़िल्म में जॉन अब्राहम, कियारा आडवाणी और सभी अहलूवालिया भी नज़र आएँगे। जहाँ एक तरफ़ ध्रुवा के फ़िल्म में नेगेटिव रोल में नज़र आने की खबर है तो वहीं कुछ सूत्रों का यह भी कहना है कि वह ऋतिक रोशन के भाई का किरदार निभाते नज़र आ सकते हैं। बता दें कि साल 2019 में आई फ़िल्म वार में ऋतिक रोशन मेजर कबीर धारीवाल का किरदार निभाते नज़र आए थे। फ़िल्म में टाइगर श्रॉफ के साथ उनकी केमिस्ट्री कमाल की रही थी और कहानी काफ़ी दिलचस्प थी। वर्क फ्रंट की बात करें तो ऋतिक रोशन की पिछली फ़िल्म फाइटर हिट रही। इस फ़िल्म में दीपिका पादुकोण और करण सिंह ग्रोवर अहम किरदार निभाते नज़र आए थे और अनिल कपूर का भी फ़िल्म में खास रोल था। फ़िल्म की कहानी फाइटर जेट चलाने वाले कुछ पायलट्स के बारे में थी, जिन्हें एक बहुत अहम मिशन दिया जाता है। कई लोगों ने कहा था कि फ़िल्म के कुछ किरदार वार यूनिवर्स से कनेक्ट हो रहे हैं, लेकिन मेकर्स ने इस सवाल के जवाब में चुप्पी साधे रखी। ऋतिक रोशन और जूनियर एनटीआर की जंग यानी War 2 बहुत ही भयानक होने जा रही है। फ़िल्म के एक्शन ने निर्माताओं ने जोरदार तैयारी कर ली है। इस तरह War 2 में ऐसा एक्शन पेश किए जाने की तैयारी है जो एकदम नया और दर्शकों की सांसों को रोक दे। War 2 को अयान मुखर्जी डायरेक्ट कर रहे हैं। फ़िल्म के निर्माता आदित्य चोपड़ा इस एक्शन एंटरटेनर को बड़े बजट में बना रहे हैं, इसलिए वह इसकी हर चीज़ को एवन रखना चाहते हैं। तभी तो वह फ़िल्म के एक्शन पर खास ज़ोर दे रहे हैं। उन्होंने अब एक महत्वपूर्ण एक्शन सीक्वेंस के लिए कैप्टन अमेरिका और फास्ट एंड द फ्यूरियस के एक्शन डायरेक्टर स्पिरो राजाटोस को शामिल किया है, जिसे जल्द ही शूट किया जाएगा। सूत्रों ने बताया है कि पुरस्कार विजेता एक्शन निर्देशक स्पिरो राजाटोस, जो Captain America Civil War, Captain America the First Soldier, Fast X, F nine the Fast Saga जैसी ब्लॉकबस्टर फ़िल्मों में अपने स्टंट के लिए जाने जाते हैं। अब वे War 2 के लिए एक्शन डिज़ाइन करेंगे, एक ऐसा एक्शन सीक्वेंस जो लोगों के होश उड़ा देगा। उन्होंने आयन के साथ मिलकर काम करना शुरू किया है और भारतीय दर्शकों को ऐसे एक्शन सेट देने की उनकी बहुत महत्वाकांक्षी योजना है, जो उन्होंने पहले कभी नहीं देखी है। आदित्य चोपड़ा को इस जासूसी जगत की वर्तमान में हर फ़िल्म से अत्यधिक अपेक्षाओं का एहसास है, इसलिए वह इस प्रसिद्ध फ्रेंचाइजी की प्रत्येक फ़िल्म के साथ बड़े सिनेमाई अनुभव प्रदान करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। आदित्य चोपड़ा ने वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स को एक अविस्मरणीय और बेजोड़ ड्रामा अनुभव बनाकर भारतीय सिनेमा का सबसे बड़ा आईपी बना दिया है। वाईआरएफ जासूस ब्रह्मांड की शुरुआत टाइगर फ्रेंचाइजी के साथ हुई थी, जिसमें सलमान खान और कैटरीना कैफ ने अभिनय किया था, जिसकी शुरुआत एक था टाइगर 2012 और टाइगर ज़िंदा है 2017 से हुई थी और ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ अभिनीत वार 2019 के साथ जारी रही।
फ़िल्म शाहरुख खान, दीपिका पादुकोण और जॉन अब्राहम की ब्लॉकबस्टर फ़िल्म पठान आई। स्पाई यूनिवर्स की आखिरी फ़िल्म टाइगर थ्री थी, जिसमें सलमान खान, कैटरीना कैफ और इमरान हाशमी ने अभिनय किया था। आदित्य चोपड़ा ने Y R F spy universe film की कहानियों की इंटरकनेक्टिविटी की शुरुआत पठान से की, जहां उन्होंने खुलासा किया कि जॉन द्वारा निभाया गया खलनायक जिम वास्तव में कबीर के साथ एक ही टीम में था, जो वार फ्रेंचाइजी में ऋतिक रोशन द्वारा निभाया गया था। पठान में आदि ने टाइगर और पठान को पहली बार स्क्रीन पर एक साथ लाया और यह पता चला कि वे सबसे अच्छे दोस्त हैं। पठान ने फिर से टाइगर थ्री में उपस्थिति दर्ज कराई और ऋतिक रोशन ने भी ईस्टर एग में उपस्थिति दर्ज कराई, जिससे War 2 का आधार तैयार किया गया। War 2 के बाद शर्वरी के साथ आलिया भट्ट की स्पाई फ़िल्म फ्लोर पर जाने वाली है। ऋतिक रोशन और जूनियर NTR के साथ कियारा आडवाणी की जोड़ी के साथ War 2 पहले से ही धूम मचा रही है। वाईआरएफ स्पाई यूनिवर्स दर्शकों के बीच काफी हिट रही है और यह नई किस्त उत्साह को अगले स्तर तक ले जाने का वादा करती है। हालाँकि प्रोडक्शन टीम ने अभी तक सब कुछ गुप्त रखा है, लेकिन जो कुछ विवरण लीक हुए हैं वे काफी चर्चा पैदा कर रहे हैं। प्रशंसक यह देखने के लिए उत्सुक हैं कि इन शक्तिशाली अभिनेताओं के बीच की नज़दीकियां स्क्रीन पर कैसी दिखेंगी और फ़िल्म की रिलीज़ बॉलीवुड में सबसे प्रतीक्षित घटनाओं में से एक है। War 2 में रोशन की एंट्री एक शो स्टॉपर साबित होने वाली है। रिपोर्ट्स बताती है कि वह एक जापानी मठ में एक खतरनाक खलनायक के साथ एक रोमांचक तलवारबाजी में शामिल होंगे। शुरुआत में यह अफवाह थी कि ऋतिक रोशन शाओलिन मंदिर में एक एक्शन सीक्वेंस करेंगे, लेकिन अब यह पुष्टि हो गई है कि यह गहन दृश्य फ़िल्म में उनके परिचय के रूप में काम करेगा। यह नाटकीय प्रवेश निश्चित रूप से दर्शकों को आकर्षित करेगा और एक्शन से भरपूर तमाशा के लिए मंच तैयार करेगा, जिससे फ़िल्म के बाकी हिस्सों के लिए उत्साह बढ़ेगा। संबंधित दृश्य मार्च में फिल्माया गया था और रिपोर्टों के अनुसार इसकी संकल्पना निर्माता आदित्य चोपड़ा और निर्देशक सिद्धार्थ आनंद ने तब की थी जब उन्हें महसूस हुआ था कि इस फ्रेंचाइजी में अभी तक ओरिएंट को शामिल नहीं किया गया है। जब उनके विजन को जीवंत करने के लिए मुंबई के अंधेरी में वाईआरएफ स्टूडियो में एक विशाल सेट बनाया गया था। फ़िल्म में इस सेट को एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित 300 साल पुराने विरासत मठ के रूप में दिखाया जाएगा, जो दृश्य की भव्यता और रहस्य को बढ़ाएगा। इससे पहले एक सूत्र ने बॉलीवुड हंगामा को बताया कि ऋतिक रोशन और जूनियर NTR दोनों ही अपने डांस मूव्स के लिए जाने जाते हैं। दिलचस्प बात यह है कि दोनों हाल ही में दो हीरो वाली फ़िल्मों में नज़र आए थे, ऋतिक रोशन वार में और जूनियर NTR RRR में, और दोनों ही फ़िल्मों में दो हीरो डांस नंबर थे, जिन्हें सर्वसम्मति से पसंद किया गया था। War 2 के लिए वे दोनों एक साथ आ रहे हैं और इसलिए कोई भी उनके ट्रैक के दौरान बड़े पर्दे पर जय जय शिव शंकर और नाटू नाटू के मिलन जैसी आतिशबाजी की उम्मीद कर सकता है।